पार शुरू हो गया इस वक्त इस वक्त फार शुरू हो गया जल्दी उपर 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 जल्दी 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 फार शुरू हो गया इस वक्त और हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह यहां से बचकर भाग सकें अभी आपने जो तस्वीरे देखी वो चम्मू के मेंडर सेक्टर के धराना गाउं की हैं दो दिन तक यहां हर पल पाकिस्तान की ओर से मोटार के शेल दागे गए माडराम जी के घर में मातम पसरा है और एक आए गोला बारी जो है वो फिर से सुरू हो गई अभी आपने घरों की तरफ निकल रहें क्योंकि एक फिर से मोटार के गोले जो है वो पाकिस्तान के तरफ से तरफ दागे जा रहे हैं इंडियनीज की टीम इस वक्त बेगा गाउं में पहुंची है और आपको बता दूँगी यहां अभी अभी एक बं जो है वो गिरा है यह आप देख सकते हैं यह मोटार शल जो है एक सीधा यहां आकर गिरा है और यहां से इसके चर्रे जो है आप देखेंगे यह पूरे इस इलाके में जो है यह नुक्सान दे गए है जो है फारिंग आपको बता दूँ एक पर फिर से तेज जो है वो हो गई है सुभा से वो गोलाबारी पाकिस्तान के ओर से की जा रही है भारी शती भारी नुकसान लोगों को यहाँ पर छेल ना परड़ रहा है अर्निया मैं अगर बात करें इस समय पास में गोलाबारी यहाँ पर की जा रही है